हेलो दोस्तों, और एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप सीएससी केंद्र वाले हैं या फिर एक कैफ़े वाले हैं या फिर अगर आप ऑनलाइन वर्क करते हैं, ऑनलाइन काम करते हो, तो आपके लिए ये वीडियो खास होने वाले हैं। और दोस्तों, अगर आप एक Ration card धारी हैं या फिर नया Ration card बनाने के लिए इधर उधर भटक रहे हैं तो आपके लिए भी ये वीडियो खास होने वाले हैं। क्योंकि दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हो तो आप अपने मोबाइल से और अपने से ये Ration card को अप्लाई कर सकते हो और ये आईडी भी अपने से जनरेट कर सकते हो। तो किस तरह से आईडी को जनरेट करना है आज के इसमें हम बताने वाले हैं। और दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक आपको देखना होगा, तभी जाके आपको समझ में आएगा। जी हाँ दोस्तों, Ration card Ka Official Mitra I'd मिलना हो गया चालू। अब नया Ration card बनाना और नाम जोड़ना पूरे भारत के राज्यों के लिए यहाँ ऑफिशियल साइट यहाँ पे ओपन हो गया है और ऑफिशियल मित्रा आईडी भी मिलना चालू हो गया है। किस तरह से आप मित्रा आईडी लेके और अपने सीएससी केंद्र या फिर कैफ़े को अच्छी तरह से रन कर सकते हो और अच्छी खासा अच्छी खासी इनकम भी कर सकते हो। या फिर अगर आप अपने से खुद से Ration card अप्लाई करने के लिए इच्छुक है या फिर अगर आप अपने से करना चाहते हैं तो आपके लिए भी ये वीडियो खास होने वाली है। इस वीडियो हम पूरा बताने वाले हैं कि किस तरह से आपको इस Ration card का अगर आई आईडी लेना चाहते हैं, मित्रा आईडी लेना चाहते हैं तो किस तरह से आपको वहाँ पे फॉर्म को फिल करना होगा, इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अपने मोबाइल में गूगल या फिर क्रोम को ओपन कर लेना है और वहाँ पे आपको सर्च करना है N F S A. N F S A search जैसे करते इस तरह से साइट ओपन हो जाता है और ऊपर में आपको साइन एंड रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाता है। उसमें आप जैसे क्लिक करते हो वहाँ पे आपको दो ऑप्शन वहाँ पे शो करेगा, एक है पब्लिक लॉगिन और एक ऑफिशियल लॉगिन। हम दोनों के बारे में बात करेंगे, लेकिन पहले हम ऑफिशियल लॉगिन के बारे में बात कर लेते हैं कि इसमें किस तरह से आपको आईडी पासवर्ड मिलेगा, किस तरह से आपको यहाँ पे लॉगिन करना। उसमें आप जैसे क्लिक करते हो कुछ इस तरह से पेज पेज ओपन हो जाएगा, पीडीएस लॉगिन, और यहाँ पे यूजर आईडी डालना होता है और यहाँ पे पासवर्ड डालना होता है और इस कैप्चे को आपको नीचे में फिल करना होता है और इसे टिक बॉक्स में टिक लगा के उसके बाद यहाँ पे लॉगिन कर देना। लेकिन आपके पास आईडी पासवर्ड होना चाहिए। अगर आईडी पासवर्ड नहीं तो नीचे में आपको न्यू यूजर का ऑप्शन शो कर देता है। यहाँ पे देख सकते हैं न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन। तो सिंपली आपको इसी में आपको पहले क्लिक करना होगा, क्योंकि दोस्तों अगर आपके पास यूजर आईडी नहीं तो फिर कैसे लॉगिन करेंगे। तो उसमें आप जैसे क्लिक करते हो न्यू यूजर में तो कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पे ऊपर आपको शो कर रहा है यहाँ पे न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन, और यहाँ पे जो भी डिटेल यहाँ पे पूछ रहा है इसे आपको सही सही से फिल कर देना होता है। यहाँ पे देख सकते हैं यूजर नेम इंग्लिश में यहाँ आपको टाइप करना होता है। उसके बाद यूजर नेम लोकल लैंग्वेज, मतलब आपके लोकल में जो भी लैंग्वेज चल रहा है तो उसे यहाँ पे फिल कर देना, यानी हिंदी में यहाँ पे हम डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पे मदर नेम डालना है इंग्लिश में, उसके बाद नीचे में फिर मदर नेम हिंदी में लिखना है, उसके बाद फादर नेम भी इंग्लिश में लिखना है, उसके बाद हिंदी में, यानी इस तरह से आप पहले इंग्लिश में टाइप करना, उसके बाद उसको हिंदी में टाइप कर देना है। तो इस तरह से पूरा डिटेल को आपको पहले फिल करना है। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है, नीचे में आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे में आपको जनरल सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है। उसके बाद नेशनलिटी में आपको इंडिया सेलेक्ट करना होता है। उसके बाद एक आपको मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे एक ईमेल आईडी भी आपको लगेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको आधार नंबर यहाँ पे डालना है। आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पे वेरीफाई आधार करना। उसके बाद यहाँ पे ऑफिस डिटेल, ऑफिस डिटेल में आपको कुछ भी नहीं करना है, इसे आपको खाली छोड़ देना, इसी तरह से यहाँ पे छोड़ देना यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे पूछ रहा है। उसके बाद नीचे आना, उसके बाद नीचे में आपको दो बॉक्स शो कर रहा है, उस दोनों बॉक्स में टिक लगाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको लॉगिन आईडी यहाँ पे एक जनरेट करना होता है। यहाँ पे आपको एक यूजर आईडी बनाना पड़ता है और इस कैप्चे को यहाँ पे फिल कर देना है। और दोस्तों जब अगर यूजर आईडी आप बनाते हो तो जो भी यूजर नेम यहाँ पे डालते हो उसके बाद चेक एबिलिटी में आपको क्लिक करना होता है। अगर वो यूजर नेम पहले से अगर कोई रजिस्टर किया तो आपको नहीं मिलेगा। अगर यहाँ पे जैसे चेक एबिलिटी में क्लिक करते हो तो जैसे ये भी ग्रीन हो जाता है, वहाँ पे लिखा हुआ रहेगा अवेलेबल, तो उससे आप यूजर आईडी को उससे यूज कर सकते हो। अदरवाइज उससे यूजर आईडी को आप नहीं ले सकते हो, उसमें आपको कुछ चेंज करना पड़ेगा। उसके बाद सारा डिटेल फिल करने के बाद आपको यहाँ पे सेव में आपको क्लिक कर देना है। सेव में जैसे क्लिक करते हो उसके बाद आपका यूजर आईडी पासवर्ड बन जाता है। और दोस्तों उसके बाद पब्लिक लॉगिन, पब्लिक लॉगिन हम आपको बता देते हैं किस तरह से पब्लिक लॉगिन करना है। पब्लिक लॉगिन में जैसे क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पे कॉमन रजिस्ट्रेशन या फैसिलिटी यहाँ पे शो कर देता है। और यहाँ पे आपको अगर आधार नंबर से यहाँ पे लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ पे आधार नंबर यहाँ पे फिल करना, उसके बाद इस कैप्चे को यहाँ पे डालना, उसके बाद जनरेट ओटीपी में क्लिक करना। उसके बाद दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे email ID enter login ID डालना, उसके बाद पासवर्ड और इस कैप्चे को यहाँ पे डालना, उसके बाद साइन अप में क्लिक कर देना है। तो उसके बाद तीसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन में आपके पास Ration card है, Ration card नंबर यहाँ पे डालना है, इस कैप्चे को आपको यहाँ पे नीचे फिल करना, उसके बाद जनरेट ओटीपी में भी क्लिक करना है, तो यहाँ से आप लॉगिन कर जाते हो। लेकिन अगर आप न्यू यूजर है तो यहाँ पे दूसरे वाले ऑप्शन को आपको यहाँ पे क्लिक करना। दूसरे वाले ऑप्शन में आपको नीचे में मिल जाता है न्यू यूजर का, यानी न्यू फॉरगेट पासवर्ड मिल जाता है और न्यू यूजर साइन अप का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपके पास यूजर आईडी पासवर्ड भूल गए तो आप फॉरगेट पासवर्ड भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर न्यू यूजर है तो आपको new user sign up here में आपको यहाँ पे क्लिक करना। उसमें आप जैसे क्लिक करते हो कुछ इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा और इस पेज को आपको सही सही से यहाँ पे फिल कर देना है, यानी इस पेज को आपको सही सही से भर देना है। यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे पूछा। उसके बाद जनरल में आपको मेल फीमेल जो भी जिसके भी नाम से करो उसका सेलेक्ट करना। उसके बाद यहाँ पे एक लॉगिन आईडी यहाँ पे भी आपको बनाना होता है, लॉगिन आईडी वही बनाना है। उसके बाद चेक यूजर में क्लिक करना है, अगर वह ग्रीन हो गया तो उसे आप ले सकते हैं, अगर रेड आ गया तो फिर इससे यूजर आईडी में कुछ चेंज करके तो फिर आप ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एक पासवर्ड डालना है, उसके बाद एक कंफर्म पासवर्ड आपको यहाँ पे कर देना है। इसके बाद इसे कुछ भी नहीं करना, इसे वैसे ही रहना था। उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर यहाँ पे फिल कर देना। उसके बाद यहाँ पे एक मोबाइल नंबर आपको फिल करना, उसके बाद ईमेल आईडी, और उसके बाद यहाँ पे स्टेट में आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट, तहसील, विलेज यानी पूरा जो भी एड्रेस वगैरह यहाँ पे आपको फिल करना, अपने एरिया का पिन कोड डालना है और इस कैप्चे को आपको यहाँ पे नीचे में भर देना है, यानी पाँच प्लस चार कितना होता है उसे यहाँ पे क्लिक कर भर देना। उसके बाद रीमार्क में आप यहाँ पे कुछ लिख देना है और इस दोनों बॉक्स में टिक लगा के सबमिट के बटन में आपको क्लिक कर देना है। सबमिट के बटन में जैसे क्लिक करते हो आप तो आपका यूजर आईडी और पासवर्ड यहाँ पे जनरेट हो जाता है। यूजर आईडी पासवर्ड यहाँ पे आपका बन जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे यूजर आईडी और पासवर्ड आप यहाँ पे बना सकते हो।
और दोस्तों इसमें अगर आप आईडी पासवर्ड बनाते हैं तो आपको क्या करना है, पब्लिक लॉगिन में आपको क्लिक करना है, क्योंकि ऑफिशियल लॉगिन में सिर्फ उन्हीं के लिए जो सरकारी ऑफिसर है, जो सरकारी अफसर है वही सिर्फ यहाँ से लॉगिन कर सकता है। और अगर आप जनरल आदमी है, सीएससी के अंदर या फिर कोई संचालक है तो आप यहाँ पे सिर्फ पब्लिक लॉगिन में क्लिक करके यहाँ से आईडी जनरेट कर लेना है। जब आपका आईडी पासवर्ड जब बन जाता है वहीं से आप न्यू Ration card के लिए अप्लाई कर सकते हो या फिर नया मेंबर को भी ऐड कर सकते हो, वहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाएगा। इसका अगला भाग हम अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे नया Ration card बनाने के लिए या नया मेंबर ऐड करने के लिए, क्योंकि इस वीडियो में अगर बनाने से तो वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए हम अभी आईडी पासवर्ड बनाने के लिए बताएं, अगली वीडियो में आपको नया Ration card बनाने के लिए बताएंगे। और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा नीचे comment कर कर हमें जरूर बताएं और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में इसे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।